नमस्कार मित्रों मित्रों राजिस्थान में भगवान स्री कृष्ण के एक दयालू भक्त रहते थे उनका नाम था महेश चंद्र उनकी दवाईयों की दुकान थी उनकी दुकान में भगवान स्री कृष्ण की एक छोटी सी तस्वीर एक कौने में लगी रहती थी महेश जब दुकान खोलते तब सफाई के उपरांत हाथ दोकर निते भगवान की तस्वीर को साफ करते और बड़ी ही स्रद्धा से धूप दीप दिखाते महेश का एक पुत्र भी था उसका नाम मिन्टू था जो अपनी पढ़ाई पूरी करके उनके ही साथ दुकान पर बैठा करता था वह भी अपने माता पिता को ये सब करते हुए देखा करता था क्योंकि वह एक नए जमाने का पढ़ा लिखा नव्यूवक था इसलिए अपने माता पिता को समझाता रहता था कि भगवान बगेरा कुछ नहीं होते सब मन का बेहम है पिता जी ये साइंस का जमाना है पिता जी उसको इस नेवरी द्रश्ती से देखते और मुस्कुरा कर रह जाते वे इस विशय पर तर्क वितर्क नहीं करना चाते थे समय बीतता गया पिता जी बूढ़े हो गए शायद वे ये समझ चुके थे कि अब उनका आंत समय निकट आ गया है एक दिन महेश ने अपने बेटे मिंटू से कहा बेटा तुम इश्वर को मानो या मत मानो मेरे लिए तो ये ही काफी है कि तुम एक महंती दयालू और सच्चे इंसान हो लेकिन क्या तुम मेरा एक कहना मानोगे बेटे ने जट से कहा कहिए ना पिता जी जरूर मानूँगा पिता जी ने कहा बेटा मेरे जाने के वाद एक तो तुम दुकान में रोज भवान की इस तस्वीर को साफ करना और दूसरा यदि कभी किसी परिशानी में फस जाओ तो हाथ जोड़ कर भगवान स्री कृष्ण से अपनी समस्या कह देना बस मेरा इतना कहना है यह कहकर पिता जी भावक हो गय पिता जी की बात सुनकर बेटे ने तुरंत ही सुईकृति दे दि और कहने लगा पिता जी आप भावक मत हो ये मैं आपकी बात जरूर मानूँगा कुछ ही दिनों के बाद पिताजी का देहांत हो गया समय गुजरता रहा एक दिन बहुत तेज बारिस हाने लगी मिन्टु दुकान में दिन भर बैठा रहा और ग्राकी भी बहुत कम हुई बारिस की वज़े से दुकानदारी कम चली उपर से लाइट भी बहुत परिशान कर रही थी तभी अचानक एक लड़का भीकता हुआ तेजी से आया और बोला भैया भैया ये दवाई चाहिए मेरी मां बहुत बीमार है दॉक्टर ने कहा है ये दवा तुरंत ही चार चम्मत यदि पिला दी जाए तो ही मां बच पाएगी क्या ये दवाई आपके पास है मिंटु ने पर्चा देखा और तुरंत कहा हाँ ये दवाई मेरी दुकान पर है ये सुनकर लड़का खुश हो गया और कुछ ही समय के उपरांत लेन देन के बाद में दवा लेकर चला गया लेकिन ये क्या लड़के के जाने के थोड़ी ही देर बाद मिंटु ने जैसे ही काउंटर पर निगा मारी वो पसीने के मारे लस्ट पस्ट हो गया क्योंकि अभी थोड़ी ही देर पहले एक ग्राहक चूहे मारने की दवाई की सीसी बापस करके गया था लाइट परेशान कर रही थी लाइट ना आने की बज़े से बेटे ने सीसी काउंटर पर ही रख दी थी उसने सोचा था कि लाइट आ जाएगी तो मैं सीसी को वापस उसकी जगए पर रख दूँगा लाइट नहीं आई इसलिए सीसी काउंटर पर ही रखी रही और जो दवाई मिंटू ने उस लड़के को दी थी वो काउंटर पर रखी रही और वो बच्चा चूहे मारने की सीसी को उठा ले गया और वो बच्चा पड़ा लिखा भी नहीं था मिंटू अचानक से ये कहने लगा अनर्थ हो गया उसके मुझ से अचानक से ये ही निकला हे भगवान अनर्थ हो गया तवी उसे अपने पिता की कही हुई बात याद आई और वह तुरंत हाथ जोड़कर भगवान कृष्ण की तस्वीर के सामने दुखी मन से प्राफ्णा करने लगा हे प्रभू पिता जी हमेशा कहते थे कि आप हैं लेकिन मैं उनकी बात नहीं मानता था यदि आप सच मुझ हैं तो आज ये अन्होनी होने से बचा लो हे प्रभू एक मा को उसके बेटे द्वारा जहर मत पीने दो प्रभू मत पीने दो जहर बचा लो प्रभू इस तरह से वो प्रभू से गुहार लगाने लगा तभी पीछे से आवाज आई भैया भैया पीछे मुड कर देखा तो वही बच्चा सामने खड़ा था और कह रहा था कीचड की वज़े से मैं फिसल गया दवा की सीसी भी फूट गई क्रप्या आप एक दूसरी सीसी दे दीजिए ये सुनकर बेटे की आँखों से जरजर आँसु बहने लगी वो खुश हो गया और भगवान की मन मोहब मुस्कान से भरी तस्वीर को देख कर रोय जा रहा था अब उसके भीतर एक विश्वास जाग गया था कि कोई तो है जो स्रश्टी चलाता है जिसे कोई भगवान कहता है तो कोई ईश्वर कहता है कोई सर्वव्यापी कहता है तो कोई परमात्मा कहता है मित्रों प्रेम और भक्ती से भरे हिर्दै से की गई प्राप्ना कभी अंसुनी नहीं रहती भगवान स्रद्धा भाव के भूंके है एक वार अपनी प्राप्ना स्रद्धा भाव से करके तो देखिए मित्रों कहानी यदि अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए सब्सक्राइब करते समय घंटी जरूर दवाईए जिससे आपको हमारी नौटिफिकेशन मिलती रहेंगी साथिमों मिलती हैं फिर एक और भक्ति में कहानी लेकर प्रेणन दायक कहानी लेकर तब तक के लिए नमस्कार जैश्री कृष्णा